नमस्कार दोस्तों, फिर से और एक बार आप सबका स्वागत है आपका भाई का चैनल स्टम्प विद PARASAR में। तो मैं आज एक जो आलोचना आपके सामने कर रहा हूँ, देखिए बेन स्टोक्स क्यों odi क्रिकेट से रिटायरमेंट लिया, इसके ऊपर ये आलोचना आपके साथ करने जा रहा हूँ। क्योंकि देखिए हम अगर देखें तो एक बहुत दिग्गज खिलाड़ी माना जाता था बेन स्टोक्स को और उन्होंने बहुत अच्छा खेला भी। हम अगर देखें तो 2019 में उन्होंने अकेले दम पर सेमीफाइनल और फाइनल में बहुत अच्छा प्रदर्शन करके इंग्लैंड को उनका वर्ल्ड कप, जो पहला वर्ल्ड कप है वो दिलाया। उसके बाद हम अगर देखें उन्होंने जो odi करियर शुरू किया था ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ 11 साल पहले, उसके बाद 19 जुलाई में डरहम में हम अगर देखें तो साउथ अफ्रीका के खिलाफ जो पहला odi था वो खेल के उनका जो odi का जो करियर था उन्होंने ख़त्म किया। तो हम अगर देखें बहुत अच्छा खिलाड़ी थे, 104 मैच खेले, उनमें तीन शतक के साथ 2919 रन और उसके साथ उनतालीस का एवरेज और 95.3 का स्ट्राइक रेट से एक दमदार फिनिशर के रोल उन्होंने निभाए विथ ऑलराउंडिंग परफॉर्मेंस। उन्होंने बॉलिंग भी बहुत अच्छी की, बहुत ज़्यादा विकेट भी लिए। तो उनका जो परफॉर्मेंस बहुत बढ़िया था, लेकिन उन्होंने कह रहे थे कि उनका थोड़ा वर्कलोड ज़्यादा हो गया है, क्योंकि उनको फिलहाल ही हम अगर देखें तो टेस्ट टीम का कप्तान बना दिया गया है जो रूट के जगह, तो इसीलिए उनको टेस्ट क्रिकेट में ज़्यादा फोकस करने की ज़रूरत पड़ चुकी है। और उन्होंने कहा भी अगर odi में उन्होंने 100 परसेंट ना दे पाए तो उनका कोई हक नहीं है इंग्लैंड की जर्सी पहन के उन्होंने इंग्लैंड के लिए खेले। तो इसीलिए उन्होंने कह रहे थे कि नया नया प्लेयर जो आ रहे थे उनको उन्होंने चांस देने के भी एक कोशिश उनके अंदर थी। उन्होंने ये भी बताया कि नया नया प्लेयर जो आ रहे थे उनको भी चांस देने का एक हक है उनका और उनको भी चांस पाना बहुत ज़रूरी है। तो इसीलिए उन्होंने उन्होंने उनका जगह छोड़ दी और टी ट्वेंटी और टेस्ट में अभी खेलेंगे, क्योंकि देखिए टी ट्वेंटी का वर्ल्ड कप फिलहाल आ रहा है और टेस्ट में अब चैंपियनशिप के तहत टेस्ट क्रिकेट अब बहुत बड़ी हो चुकी है, क्योंकि टेस्ट क्रिकेट में अब चैंपियनशिप होती है, अब पॉइंट्स का खेला गया है और हर टीम टेस्ट में जीतना चाहती है। तो all time fit and fine रहना और हंड्रेड परसेंट टेस्ट में देने के लिए वर्कलोड कम करना बहुत ही ज़रूरी है, क्योंकि टेस्ट में बहुत कठिन होती है और बहुत परिश्रम लगती है। तो इसीलिए मुझे लगता है उन्होंने ये बात बोली और ये उन्होंने स्पष्ट भी किया है, जो खबर उठ के राय आ रहा है वो मैं दिया, क्योंकि उन्होंने जो मेन बात थी उनका ओवरलोड और टेस्ट और टी ट्वेंटी इसमें फ़िलहाल टेस्ट में हंड्रेड परसेंट बहुत ज़्यादा तरीके से इन उनकी टीम को साफ करने के लिए ही उन्होंने रिटायर ले ली odi से, क्योंकि उन्होंने बोला 11 साल की बहुत अच्छी मेमोरी के साथ उन्होंने odi छोड़ी और बहुत अच्छा तरीके से उन्होंने ये खेल को सम्मान दी और एक वर्ल्ड कप भी उन्होंने जीती। तो ये एक सेटिस्फेक्शन ज़रूर से उनके अंदर काम करेगा। तो यही देखने का बात है, इसके बाद क्या होता है, टेस्ट में कितना अच्छा परफॉर्म करते हैं, कितना बढ़िया तरीके से इंग्लैंड को एक अच्छा पोजीशन में लेकर जाते हैं, यही एक देखने का बात है। फिलहाल टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में भी है, वहाँ पे भी उनका ऑलराउंडिंग जो परफॉर्मेंस कैसा होता है वही भी देख, एक देखने का बात है। अब आप ज़रूर से कमेंट कीजिएगा, आपको क्या लगता है, क्या बेन स्टोक्स की odi से रिटायरमेंट लेना सही था या नहीं, ज़रूर से कमेंट में बताना और आप कहाँ से ये वीडियो देख रहे हो ज़रूर से बताना। Thank you.